दोस्तों देखिए, जब आदमी मैट्रिमोनियल मामलों में उलझता है तो उसकी कोशिश होती है कि किसी भी तरह से वो निकल जाए। उसके बाद वो कोशिश करता है कि उसको जानकारी कहाँ से मिल सकती है, वो ऑनलाइन जानकारी लेने की कोशिश करता है, साथ ही साथ बहुत से एडवोकेट से भी कंसल्ट कर, अलग-अलग प्रकार की उसको राय मिलती है। दोस्तों अब आपके मामले में जहां पर आपकी पत्नी आपको छोड़ करके अपने मायके में जाकर रहने लगी है, आपका सबसे बड़ा कंफ्यूजन ये होता है कि ये क्या करें, क्योंकि कई बार आप इमोशनली कनेक्ट भी होते हैं, आप एकदम से चीज़ों को बिखेरना भी नहीं चाहते, आप एकदम से चीज़ों को तोड़ना भी नहीं चाहते। तो यदि ऐसे में आपको कोई एडवाइस करता है कि आप Section 9 में चले जाओ, तो आप Section 9 में चले जाते हो, क्योंकि आप अपना घर बचाना चाहते हो। आप ये चाहते हो कि अगर आपका बच्चा है तो उसका फ्यूचर स्पॉइल ना हो, वो वापस आ जाए। लेकिन दोस्तों इस पर ऑलरेडी मैं बहुत सारे वीडियोस, बहुत बड़ी सीरीज बना चुका हूँ, कई वीडियोज आपको मिलेंगे कि Section 9 डालने से अपने को क्या-क्या नुकसान हो जाते हैं। आज इस वीडियो में मैं जिस लेटेस्ट Judgement की बात करने वाला हूं वो अभी 26 अप्रैल 2022 यानी कल का ही Judgement है। बहुत ही इंपॉर्टेंट Judgement है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है Section 9 को लेकर के और maintenance को लेकर के ये Judgement है। दोस्तों वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। चैनल को आपने अभी तक भी Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें, ताकि फ्यूचर में जब भी मैं आप लोगों के लिए इस प्रकार की वीडियोज लेके आऊं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। इस मामले में 2007 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई थी। इसके बाद लड़की का ये आरोप था कि मेरे को डाउरी के लिए परेशान किया जाने लगा, डाउरी के लिए हैरेस किया जाने लगा। अक्टूबर 2021 में वो अपना घर छोड़ करके चली गई और जाकर के अपने मायके में अपने पेरेंट्स के पास रहने लगी। वहां जाकर के उन्होंने Section 125 CrPC में maintenance का केस अपने हस्बैंड पर फाइल कर दिया। तीस हजार रुपए पर मंथ उन्होंने maintenance क्लेम किया। यहां पर हस्बैंड का वर्जन ये था कि उन्होंने 2007 में एक बच्चे को अबॉर्ट कर दिया था और वो पेरेंट्स के घर भी अपनी मर्जी से स्वयं से अपने हस्बैंड को छोड़कर चली गई थी। साथ ही हस्बैंड ने बताया कि उसने Section 9 का फाइल यानी रेस्टिट्यूशन फॉर कंजुगल राइट्स के लिए Section 9 का केस फाइल किया था और उसकी डिक्री उसके फेवर में आ गई थी, एक्सपार्टी हो गई थी। अब कोर्ट ने यहाँ पे पूरे मामले को ऑब्जर्व किया, क्योंकि जो हस्बैंड था वो maintenance का जो उसको ऑर्डर हुआ था उसके खिलाफ आया था कि भाई maintenance का ऑर्डर तो बनता ही नहीं है क्योंकि Section 9 की डिक्री मेरे फेवर में है। ये कहना हस्बैंड का था और इसके लिए वो हाई कोर्ट में आया। अब कोर्ट ने पूरे मामले को देखा और कोर्ट ने पूरे मामले को देख के कुछ चीजों को ऑब्जर्व किया। कोर्ट ने माना कि Section 9 की जो जानकारी थी वो पत्नी को थी, लेकिन उसके बावजूद भी वो Section 9 में अपीयर नहीं हुई, जिससे साफ पता चलता है कि वो करंट टाइम पे अपने हस्बैंड के साथ नहीं रहना चाहती है। लेकिन साथ ही कोर्ट ने यह कहा कि ये एक बहुत माइनर ग्राउंड है, केवल इस ग्राउंड के आधार पर Section 125 CrPC के अंतर्गत maintenance को रिफ्यूज नहीं किया जा सकता। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि जो वाइफ है उसको डाइवोर्स के बाद भी maintenance का राइट होता है और यहां पर तो वो उनकी लीगली वेडेड वाइफ है। तो कोर्ट ने यहां पर लोअर कोर्ट को ऑर्डर किया कि आप दोबारा से पूरे मामले को देखिए और दोबारा से maintenance पर ऑर्डर कीजिए, लेकिन maintenance को पूरे तरीके से खारिज करने से साफ-साफ तौर पर मना कर दिया। तो दोस्तों यहां से मैं समझता हूं कि आपको क्लियर हो गया होगा कि आज तक इस चैनल पर मैंने जितने भी वीडियो बनाए Section 9 को लेकर के और उसमें बताया कि भाई सेक्शन 9 आज के समय पे कोई आपको फायदा नहीं देता है। और कई सारे लोगों के कमेंट आते थे तो फिर हम क्या करें, उल्टे नेगेटिव कमेंट्स आते थे। लेकिन दोस्तों आज ये मोहर लग गई दिल्ली हाई कोर्ट की, जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट का फैसला आया। दिल्ली हाई कोर्ट ने क्लियर करा कि भैया अगर डिक्री आपके फेवर में भी है तो भी केवल इस आधार पर 125 सीआरपीसी का maintenance खारिज नहीं किया जा सकता। अब बाकी आपकी समझ है दोस्तों कि आप जो नॉलेज लेते हैं, आपके केस की परिस्थितियां क्या हैं, उसके अनुसार आप आगे बढ़ सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों के रेफरेंस के लिए Judgement का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर के आप इस पूरे मामले को पढ़ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.